हो गए हैं फरिदवाद में इसका असर साथ और पर नजरा रहां के पुरुशियों के साथ साथ महिला कर्ब जारी भी हर्टाल पर केंगे कि फरिदवाद में तमाम बिभागों के जो लीपिक हैं वह पिछले आठ दिनों से धरने पर बैठें और आज धरने का नौमा देना है तो लगातार आप देख सकते हैं कि सुभए से ही यहां पर तमाम जो लीपिक हैं जो फरिदवाद के अलग-अलग बिभागों के सभी इस पर कुछ नहीं हो पाया है और हमारा नौवा दिन है और सरकार की तरफ से हमारे पास अभी कोई भी कितने विभागों के लोग है यहां हर डिपार्टमेंट की लोग बैठे हुए और हमारी जो मांग है 3500 उसके लिए कि सरकार अभी बिल्कुल भी कोई संख्णान ही ले रही है हमने बार बार अपने जो टालंग हम इत्ता चाहेंगे कुछ महिलाएं भी हैं आपर जो पिछले आठ दिनों से लगातार धने पर बैठी और आज नौवा दिन हैं इनसे भी हम जान लेते हैं क्या नाम है आपका मेना मीनु है मैं डीसी ओफिस से हूं मैं 2020 में क्लरक की जोइनिंग पर पहले मेरा जो जोइनिंग दी गई हमारी सिर्फ एक ही मांग है कि हमारा जो पेशिक पेव उननीस नौसों से रिवाइज होगे 3500 कि आ जाए हमारे समानांतर जो पत्स्रेणी के कैटेग्रीज हैं जैसे MPSW है और स्टाफ नर्स वगएरा है जेबिटिया उन सभी का हर एक पेश्केल रिवाइज होता गया हर ए परियापत नहीं है हमारा बढ़ारान चाहिए क्या दिक्कता आती है इस पोस्टिंग है वह 300-300 किलोमेटर दूर दी जाती है उननीस नोसों में घर चलाना बहुत मुस्किल हो जाता है इदी दो बच्चे हैं उनकी फीस भी देखी जाए तो 16-17 रुपे उनकी फीस होती है औ उननेस जार नोसों में इनकी जो घर की जरूरते हैं बेसिक जरूरते हैं वह पूरी नहीं हो पाती और तमाम जो लोग हैं आप देख सकते हैं कि सभी विवागों के जो लीपिक हैं वो यहां पर लगातार पिछले कई दिनों से धरने पर बैठे हुए और सरकार से गुहार लगा रहे हैं कि उनकी जो पेस्केल है वो बढ़ाया जाना चाहिए और सेकड़ों की संख्या में यहां बैठे हुए हैं तो कहीं न कहीं जिस तरीके से लगाता और धर्णा कर रहे हैं तो जो ऑफिस हैं जो कार्याल ने हैं सरकारी उनमें भी जो काम है वो पूरी तरह से जो कुछ को किली जो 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 काम है वो फिस्केल जो जो कि झाम हैं एपी जो काम है आरी जो काम हैंदिस तरह सेकारी उनमें जो जो